पूरे देश भर में One Nation, One Election की बात चल रही है। इसी बीच मुख्यमंत्र नितीश कुमार ने कहा है कि समय से पहले चुनाओ हो सकते हैं। इन सब बातों के बीच बिहार के मुख्य निर्वाचन अधिकारी ह. श. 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 आज बक्सर पहुंचे। बख्सर किया यह फ़ेशन का है। उन निर्वाचम निर्वाचन के बात करने के बाद उन्होंने पत्रकारों यह निरेख वाच Quand पहुंचे हुकत थे उन्होंने बताया कि यहां आने के बाद उन्होंने देखा कि भी भी पैट की क्या इस्थिती है उनके साथ यहां पर कई राजनितिक दलों के प्रतिनी दीव मौज़ुत है करना मैं बखसर पहले कभी नहीं आया है इसी साल चुनाव कराने के तो यह संकित नहीं है जो आदेश होता है उसका अनुपारां करना ही हमारा काम है सब्सक्राइब करने के तो इस पर कई शवाल उट रहे हैं कि आप लोग अचाना कहा गए है इस पर बात रहे हैं कि नौमबर मैंना मैंना में इस सारी मेशिस का चेकिंग करना के लिए कंपनी के इंजिनेर्स आएंगे उसमें मैं सभी प्लिटिकल पार्टिक को रिक्वेस्ट किया हूं कि वह भी अपने अपने पतिनी दिर्कों रखेंगे अंदर भी सिन चलना उन्होंने कहा कि इंडिया गडवन्दन से भाजपा बुली तरह डल हुई है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी कभी भी मध्यावदी चुनाव करा सकते हैं हम लोगों को यहीं लग रहा है कि जो पारल्यामेंट अचानक चलाया गया यह जो जांच पर जांच हो रहे हैं इसे तो संकेते ही मिल रहा है कि मोदी जी घवडाय हुए है और इस घवडाहट में उन्हों चुनाव करा भी सकते हैं अपका इंडिया कटबंदन तयार है क्या इंडिया कटबंदन तयार है इंडिया कटबंदन से तो जाड़ हो गई है बीजेपी को और इसी ठंड की हवा जो लगी है तो यह भारती जंतर पाटी वाली लोग पड़ा रही है और उस हिसाब से तो यहीं लगता है कि मोदी जी घवडाय हुए हैं तेरे हुए हैं कि इसमें पार्लियामेंट का बुला लिया यह सब उसी का संकेत है कि चुना हो सकता है तो दूसरी है न भाई यहां तो मैंने देखा कि है वीडियो उपर जारसारा समान एक जगा रखा हुए अब वो तो इंजिनियर बताएगा कि इसने क्या है नहीं है क्या होगा नहीं हाला कि उन्होंने कहा कि इस बार भारी बहुमत से इंडिया गडवंदन की जीत होगी वहीं दूसरी तरफ हमने इस संदर्व में लोजपा राम बिलास के जिला ध्यक्ष अकले सिंग से बात की तो उन्होंने कहा कि वन नेशन वन इलेक्षन बेहतर फर्मूला है ऐसा पहले स होता है और होना भी चाहिए इंडिया राम रख कर भारत की जनता को गुमरा करते यह संभाना है बारत की जनता पूंता और नरेंद्र मोधी जी के साथ है और इन लोग की बेचैनी है जो भी भरस्टाचारियों का टीम है ये लोग घरबड़ा गये हैं इसलिए कि आधरणिये नेंदर मोदी जी ने चुन चुन का जो भारत की जीतने भरस्टाचारी है वो जेल के सलाखों के पीछे भेज रहे हैं तो इन लोग का टर बन गया है कि अ अगर नहीं हटाएंगे हम लोग मिल कर तो फिर हम लोग की जो राजनितिक जमीन है वो समाप तो माध्यावदे चुनाव का सा रह गया राजतो कर एक चुनाव हो सकते हैं तो लोग सभा का सत्र है 18-22 तारिक वन नेशन वन एलेक्षन होना चाहिए देश में पहले से होता र के लिए और देश की जनता के लिए यह अच्छा होगा है लोजपा राम विलास के जिला ध्यक्ष अखले सिंग की इस बात से इस बात को बल मिलता है कि यहां मध्यावदी चुनाव हो सकते हैं और आज जो मुख्य निर्वाचन अधिकारी आयत है कही ना कहीं वो के दिपांकर भटा अचारे आये थे और उनसे पूछा गया था उन्होंने कहा था कि यह सिट उनकी भी हो सकती है और वह भी यहां से चुनाव लड़ सकते हैं आलगि उन्होंने कहा था कि महागडवन्धन का जो फैसला होगा उसके अनुसार ही आगे कुछ भी किया जाएग हाल ही की दिनों में बकसर से सदर विधायक संजे कुमार तिवारी उर्फ मुना तिवारी ने कहा कि लोकसभा चुनाओं में कॉंग्रेस को यह सीट मिलनी चाहिए लेकिन उन्होंने भी यही बात कही कि जब तक इंडिया गटबंधन की बातचीत में यह बात क्लियर नहीं होगी तब तक कुछ भी नहीं कहा जा सकता है उधर पहले से ही केंद्रिय मंत्री सहब बकसर सांसद अश्विनी कुमार चौबे भाचपा के टिकट पर यहां सांसद है और तो और यह सीट जो लोकसभा की है इस पर राजद हमेशा से चुनाओ लड़ती रहती है ऐसे में इस सीट को लेकर भी कई लोगों ने अपनी प्रतिष्ठा जोड़ ली है विहार सरकार के पूरो मंत्री ददन पहलवान ने भी कहा है कि इस सीट से वह अश्विनी चौबे की छुटी कर देंगे उधर पिछले दिनों आनन्द मोहन जबकसर आये थे तो उन्होंने भी कुछ ऐसे ही संकेत दिये थे उन्होंने भी जद्यू के समर्थन में ऐसा कहा था कि सीट से जद्यू भी चुनाओ लड़ सकती है ऐसे में कई पार्टियां इस सीट से दावेदारी कर रही है तो बकसर की सीट पर किसकी दावेदारी होगी यह तो आने वाला वक्त बताएगा लेकिन फिलहाल मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के यहां निरिक्षन के बाद एक बात जोर पकड़ रही है जिसमें यह कहा जा रहा है कि मध्यावदी चुनाव हो सकते हैं बकसर से चंद्रकांत निराला